स्वागत है आप सभी का Bank Expert के एक फ्रेश वीडियो में। आज HDFC multi currency platinum forex card का मैं प्रॉपर रिव्यू करने वाला हूं। करंटली HDFC Bank की तरफ से सबसे best multi currency forex card यही होने वाला है। मैंने पिछली वीडियो में आपको फोर best forex card के बारे में बताया था जो जीरो Forex मार्कअप चार्ज के साथ में आते थे। आप उस वीडियो को यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हो या फिर डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। तो इस वीडियो में मैं जो HDFC का मल्टी करेंसी Forex Card है इसके सारे बेनिफिट और चार्जेस के बारे में बताने वाला हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले बता दूं, मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हो bank expert channel. Video informative लगे तभी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। मैंने अपनी जो लास्ट वीडियो बनाई थी फोर best forex card जो जीरो Forex मार्कअप चार्ज के साथ में आते थे, उस वीडियो पे सबसे ज्यादा कमेंट यही आ रहा है कि हम एज अ स्टूडेंट क्या इन Forex कार्ड्स के ऊपर डिपेंड हो सकते हैं जो जीरो Forex मार्कअप चार्ज के साथ में आते हैं, क्योंकि बैंक आपसे कोई मेंटेनेंस चार्ज नहीं लेता उन कार्ड्स के ऊपर में। तो मैं आपको यही बोलूंगा, आप इंडिया के बाहर एज अ स्टूडेंट या टूरिस्ट ट्रैवल कर रहे हो तो हमेशा दो Forex Card अपने साथ में कैरी करो। रेगुलर ट्रांजेक्शन के लिए जो जीरो Forex मार्कअप फीस वाले Forex Card आते हैं, जो मैंने उन वीडियोस में बताया चार Card के बारे में, उनमें से कोई एक अपने लिए Forex Card ले सकते हो रेगुलर ट्रांजेक्शन के लिए। लेकिन अगर किसी रीजन से वो Forex Card काम नहीं कर रहे हैं तो आप अपने लिए एक पेड Forex Card रखो। जैसे कि मैं इस वीडियो में HDFC के मल्टी करेंसी Card के बारे में बताऊंगा, आप किसी दूसरे बैंक का भी Forex Card अपने लिए रख सकते हो एज इमरजेंसी सिचुएशन। सो अब बात करते हैं HDFC multi currency forex card की पूरी डिटेल के बारे में। तो ये multi-currency card है, इसको आप 22 कंट्रीज के अंदर में यूज कर सकते हो। लिस्ट आपको यहाँ पर दिख रही होगी जिस कंट्री में ये Forex Card काम करेगा। हम इंडियन ज्यादातर जिस कंट्री में विजिट करते हैं ऑलमोस्ट वो सारी कंट्रीज यहाँ पर कवर है। इसके अलावा ये एक prepaid Card होने वाला है, एज अ वॉलेट ये काम करेगा। सबसे पहले आपको अपने अकाउंट से इसमें पैसे लोड करने होंगे, उसके बाद ही ये Forex Card काम करेगा। इस Card के फॉरेन एक्सचेंज रेट की अगर बात करें तो जैसे कि ये prepaid Card है तो जिस टाइम पर आप इसमें पैसे लोड करोगे उस टाइम पर जो फॉरेन एक्सचेंज रेट चल रहा होगा आपको वही देना होगा। कल की डेट में अगर फॉरेन एक्सचेंज रेट बढ़ जाता है या फिर घट जाता है तो वो आपसे बैंक नहीं लेगा, बैंक आपसे तभी ले लेगा जब आप इसमें पैसे लोड करोगे। करंटली जो भी रेट चल रहा होगा वो आपको देना होगा। इस Card का यूज करके कैश विड्रॉल कर सकते हो, पीओएस ट्रांजैक्शन हो जाएगी और ऑनलाइन पेमेंट भी हो जाएगी। जैसे कि ये मल्टी करेंसी Forex Card है, एग्जाम्पल के लिए जब आपने इसमें पैसे लोड किए थे तो यूएसडी में लोड किया था, अब आपको यूके ट्रैवल करना है या फिर सिंगापुर ट्रैवल करना है तो इनकी प्रीपेड नेट बैंक में जाके आप करेंसी को चेंज कर सकते हो। जैसे यूएस से आप यूरो में कर सकते हो या फिर सिंगापुर डॉलर में कर सकते हो, उनके नेट बैंकिंग में ऑप्शन मिल जाएगा। ये ऑटोमेटिकली नहीं करेगा, आपको मैनुअली जाके ये करना होगा। इस Card का मेरे को एक बेस्ट फीचर ये लगा, सपोज आप यूएसडी में कोई पेमेंट कर रहे हो और उतना अमाउंट करंटली आपके Forex Card में नहीं है, तो इसका सिस्टम ऑटोमेटिकली दूसरी करेंसी में कैलकुलेट करेगा कि क्या किसी दूसरी करेंसी में उतना फंड हो पा रहा है जो आपके अभी Forex Card में है। अगर उतना फंड हो जाता है किसी दूसरी करेंसी में तो ये उस ट्रांजेक्शन को सक्सेसफुली कर देगा। HDFC multi currency forex card में डिफरेंट टाइप के इंश्योरेंस भी कवर है, जैसे कि अप टू फाइव लाख तक का कवर मिल जाएगा अगर इस Card का कोई मिसयूज करता है, जैसे कोई स्पैम हो जाता है या फिर कोई फ्रॉड ट्रांजेक्शन हो जाती है तो अप टू फाइव लाख तक का कवर मिल जाएगा। अगर आप रोड या फिर रेल से ट्रेवल कर रहे हो और एक्सीडेंट हो जाता है और उसमें डेथ हो जाती है तो टू लाख रुपीज तक का कवर मिल जाएगा। इवन एयर एक्सीडेंट और उसमें डेथ हो जाती है तो फाइव लाख रुपीज तक का कवर है।
अगर आपका चेक इन बैग लॉस हो जाता है तो उसमें अप टू ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज तक का आपको कवर मिल सकता है। इवन अगर आपका पासपोर्ट लॉस होता है तो उसमें फिफ्टी थाउजेंड तक का कवर मिल जाएगा। और अगर आपका कुछ कैश भी लॉस हुआ है तो उसमें अप टू सिक्सटी थाउजेंड रुपीज तक का कवर मिल जाएगा। अगर आपके साथ में ऐसा कोई एक्सीडेंट हुआ है तो डेफिनेटली कवर मिलेगा, बस पेपर वर्क थोड़ा लंबा होगा, आप प्रोसेस फॉलो करोगे तो आपको इंश्योरेंस में जो कवर है वो मिल जाएगा। अब जैसे कि इस Forex Card को प्रीपेड नेट बैंकिंग के थ्रू एक्सेस किया जा सकता है, तो आप इसमें मनी रिलोड कर सकते हो, इसके अलावा स्टेटमेंट देख सकते हो, पिन अपना चेंज कर सकते हो, इवन Card को ब्लॉक कर सकते हो। तो काफी सारे ऑप्शंस इसके प्रीपेड नेट बैंकिंग में मिल जाएगा, जहां से इस Card को फुल्ली कंट्रोल किया जा सकता है। इस Card पर जो इंटरनेशनल सपोर्ट मिलता है वो काफी भाई नेक्स्ट लेवल का है, क्योंकि 32 कंट्रीज के अंदर में आपको कस्टमर केयर सपोर्ट मिल जाएगा विथ टोल फ्री नंबर। तो आपका कोई भी प्रॉब्लम हो तो कस्टमर केयर से बात करके अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करा सकते हो। इवन किसी रीजन से अगर आपका Card काम नहीं कर रहा है या फिर लॉस हो जाता है आपका Card, तो आप इनके कस्टमर केयर में बात कर सकते हो इंटरनेशनली, वो आपको कैश भी अरेंज करा देंगे। अब हो सकता है उस सर्विस के लिए आपसे थोड़ा वो एक्स्ट्रा पैसा लें, लेकिन इमरजेंसी सिचुएशन में आपको HDFC Bank दूसरी कंट्री में कैश भी अरेंज करके दे देगा। तो ये कुछ benefits हैं HDFC multi currency forex card के। अब बात करते हैं हम इसके चार्जेस की। तो इसका इंश्योरेंस चार्ज 500 प्लस जीएसटी है और इस Forex Card में जितनी बार आप मनी रिलोड करोगे हर बार सेवेंटी फाइव रुपीज की आपको एक फीस देनी होगी। इसके अलावा कैश पेट्रोल चार्ज और बैलेंस चेक डिफरेंट कंट्रीज में अलग अलग रेट है, तो उसका चार्ट आप देख सकते हो। तो बैलेंस चेक कभी एटीएम से मत करना, इनकी प्रीपेड नेट बैंकिंग से बैलेंस चेक कर सकते हो। लेकिन कैश विड्रॉल चार्ज का आप चार्ट देख सकते हो, डिफरेंट कंट्रीज में डिफरेंट टाइप के चार्जेस हैं कैश विड्रॉल पे। इसमें cross currency markup fees two percent का लगेगा। एग्जाम्पल के लिए जब आपने इस Card में पैसे लोड किए थे यूएसडी में किया था, अब आप यूके ट्रेवल कर रहे हो तो अपनी करेंसी को चेंज करोगे, यूके में करोगे, तो यूएसडी से जब यूके में आप करेंसी को चेंज करोगे तो उस टाइम पर टू परसेंट का क्रॉस करेंसी मार्कअप फीस अलग से पे करना होगा। एक क्वेश्चन याद आया कि जब आप इस Forex Card में मनी लोड करोगे, सपोज यूएसडी में लोड कर रहे हो, तो क्या उस टाइम पर कोई चार्ज या फिर फीस देनी पड़ेगी? तो आपको समझाता हूं एग्जांपल देके। सपोज आज की डेट में एक यूएसडी का वैल्यू एट्टी रुपीस है, तो बैंक आपसे 82 या फिर 83 रुपीस पर डॉलर के हिसाब से चार्ज करेगा। जब आप अपने आईएनआर मनी को लोड करोगे इस Card में तो उसी टाइम पर ही आपसे फीस ले लेगा। वैसे इस Forex Card की एलिजिबिलिटी की बात कर लें तो अगर आपका HDFC Bank में अकाउंट है तो काफी मिनिमल डॉक्यूमेंट्स देने होंगे, जैसे पैन Card, आधार Card और अपना पासपोर्ट देके आप इस Forex Card को ले सकते हो। अगर HDFC Bank में आपका अकाउंट नहीं है तो उस केस में आपको पैन Card, आधार Card, इसके अलावा पासपोर्ट, आपका वीजा या फिर फ्लाइट टिकट्स वगैरह देनी पड़ सकती है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जहां से आप इसकी एलिजिबिलिटी देख सकते हो, क्योंकि वो HDFC और नॉन HDFC कस्टमर्स के लिए थोड़ा अलग अलग है, तो आप वहां पे देख के समझ जाओगे। आई होप कि आपको HDFC multi currency platinum forex card के बेनिफिट, चार्जेस और एलिजिबिलिटी के बारे में पता चल गया होगा। फिर भी कुछ कंफ्यूजन क्वेरी आपकी रह गई हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो। मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।